चार लोग एक ट्रेन यात्रा कर रहे थे. ट्रेन सुन्दर बगीचों और पहाडियों से होकर गुजर रही थी. थोड़ी देर में ट्रेन एक सुरंग के मार्ग से होकर जाने लगती है और यह पिछ अंधेरा हो जाता है. जब ट्रेन सुरंग से बाहर आती है तो पता चलता है कि नैसी का ब्रोच लापता हो गया है. नैसी अपने अगल बगल देखने के अलावा अपने आसपास में बैठे लोगों से पूछ ताच करते हैं. मोहन मैं काफी पी रहा था. सोहन मैं सो रहा डॉट था. रामू मैं अखबार पढ़ रहा था. मोहन सोहन और रामू इन तीनों लोगों में से किसने चोरी की है? बोलिये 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 बताईए बताईए. चोरी रामू ने किया है क्योंकि चोरी करते बक्त अंधेरा था और अंधेरे में अखबार को उल्टा पकड़ लिया है रीमा ने अपने बुटीक में प्रवेश किया और देखा कि एक बहुत ही महेंगी फिट कोट गायब हो गया था उसने चोर को पकड़ने के लिए जासूस मेहुल को बुलवाया उसने मेहुल को बताया कि उसे तीन लोगों पर शक है दॉट वाच्मैन मुझे कोट के बारे में कुछ भी नहीं पता मैंने इसे नहीं चुराया है दोस्त कल मैं बुटीक पर आये थे लेकिन मैं कुछ भी नहीं जानती मैं कोई कोट न नौकरानी मुझे फट से एलरजी है मैं इसे कैसे चुरा सकती हूँ क्या आप चोर की पहचान कर सकते हैं सोचिये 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 सोन कर कर बताये नौकरानी होटल के पोते में एक बहुत बड़ी शाही पार्टी चल रही थी अचानक रोशनी और एक बंध हो गई जब रोशनी वापस आए तो पता चला कि राहुल का ही रामिरा का गायब हो गया है पार्टी में डिटेक्टिव मेहुल बेटा और उन्होंने फुटेच से पहले और बाद में जाच की और तुरंद समझ गए कि हर किसने चुराई है क्या आप अनुमान लगा सकते हैं कि वह चोर कौन है बोलिये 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 जल्दी जल्दी सोच कर कमेंट में बताएए आदमी ये उसकी जेब को देखो हार स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा है